पुझ्य सास्त्री जी महराज स्वामी की प्रिणा से उनके आशिर्वात से राजकोड गुरुकुल के पचत्तर वर्ष हो रहे हैं मैं राजकोड गुरुकुल के पचत्तर वर्षों की इस यात्रा के लिए आप सभी को रदय से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ बगवान ची स्वामिनारण उनके नाम स्मर्ण से ही एक नवचेतना का संचार होता है और आज आप सब संतों के सानिद्य में स्वामिनारण का नाम स्मर्ण एक अलग ही सौभाग्य का आउसर है मुझे विश्वास है इस अहितिहासिक संस्थान का आने वाला भविश्य और भी यश्यस्वी होगा इसके योगदान और भी अप्रतीम होंगे साथियों स्री स्वामिनारण गुरुकुल राजकोट की यात्रा के 75 वर्ष ऐसे कालखन में पूरे हो रहे हैं जब देश अपनी आजादी के 75 वर्ष मना रहा है यह सुखद संयोग तो है ही सुखद सुयोग भी है एक राश के रुप में भारत की आजाद भारत की जिवन यात्रा ऐसे सुयोगों से ही और हजारों साल की हमारी महान परंपरा भी ऐसे ही सुयोगों से ही गतिमान रही है यह सुयोग है करमड़ता और कर्तव्य के सुयोग यह सुयोग है संस्कृती और समर्पन के सुयोग यह सुयोग है आध्यात्म और आधुलिकता के सुयोग जब देश आजाध हुआ तो हमारे उपर यह जिम्मेदारी थी कि हम सिख्षा के खेत्र में भारत के प्राचिन वैववव और हमारा महान गवरों को पुनरजिवित करें लेकिन गुलामी की मानसिक्ता के दबाव में सरकारें उद्धिशा में बड़ी नहीं और कुछ बातों में तो उल्टे पैर चली और इन परिस्थित्यों में एक बार फिर हमारे संतों ने आचारियों ने देश के प्रती इसकर्तव्य को निभाने का बिड़ा उठाया स्वामिनारायन गुरुकुल इसी स्वयोग का एक जीवंत उदारन है आजहादी के तुरंत बात भारतिय मुल्यों और आदर्शों की निव पर इस अंदोलन को इस संस्थान को निर्मित किया गया पुझ्य धर्म जीवन दाज जी स्वामी जी का राजकोट गुरुकुल के लिए जो वीजन था उसमा अध्यात्मा और आधुनिक्ता से लेकर संस्कृति और संस्कार तक सब कुछ समाहित था आज वो विचार बूज वो विचार बीज एक विशाल वटवुरुक्ष के रूप में हमारे सामने है मैं गुजरात में आप सब के बीच में ही रहा हूँ आगपी के बीच में पला बड़ा हूँ और यह मेरा सोभाग रहा है कि मुझे इस वटवुरुक्ष को आकार लेते हुए अपनी आखों से टीप से देखने का सुववसर मिला है इस गुरुक्ष के मूल में भगवान स्वामिनारण की प्रेणा रही है प्रवर्तनिया सद्विद्या भुवी यत सुकृतम महत अर्था सत्विद्या का प्रसार संसार का सबसे पवित्र सबसे महत्वपून कार्य है यही तो ज्यान और शिक्षा के प्रती भारत का वो सास्वत समर्पन है जिसने हमारी सब्विता की नीव रखी है इसी का प्रभाव है कि कभी राजकोट में केवल साथ विद्यार्थियों के साथ प्रारंब हुए गुरुकूल विद्या प्रतिष्ठानम की आज देश विदेश में करीब कि चालिस साखाएं हैं हर वर्ष यहां हजारों की संख्या में विद्यार्थिया आते हैं पिछले पच्चतर वर्षों में गुरुकूल ने छात्रों के मन मस्तिश्क को अच्छे विचारों और मुल्यों से सीचा है ताकि उनका समग्र विकास हो सके आज धात्म के ख्षेत्र में समर्पित विवाओं से लेकर इस्रों और बार्ख में वैज्यानिकों तक हम गुरुकूल परंपरा ने हर शेत्र में देश की मेगहा को पोशित किया है और गुरुकूल की एक विशेस्ता हम सब जानते हैं और आज के यूग में हर किसी को वो प्रभावित करती है बहुत कम लोगों को मालूम है कि उस कठीन काल में भी और आज भी ये गुरुकूल एक ऐसा समस्तान है जो हर गरीब शात्र से शिक्षा के लिए एक दिन का केवल एक रुपिया फिस्त लेता है इससे गरीब विद्यार्थियों के लिए शिक्षा पाने का रास्ता आसान हो रहा है साथियों आप सभी जानते हैं कि भारत में ज्ञान ही जीवन का सरवोच्य उद्देश रहा है इसलिए जिस काणखन में दुनिया के दूसरे देशों की पहचान वहां के राज्यों और राजकुलों से होती थी तब भारत को भारत भूमी के गुरु कुलों से जाना जाता था गुरु कुल यानि गुरु का कुल ज्यान का कुल हमारे गुरु कुल सदियों से समता ममता समानता और सेवा भाव की बाटिका की तरह रहे हैं नालंदा और तक्सर सिला जैसे विश्विविद्याले भारत की इस गुरु कुल परंपरा के वैश्विक वैभव के परियाय हुआ करते थे खोज और शोथ यह भारत की जीवन पधति का हिस्सा थे आज हम भारत के कणकण में जो विवितता देखते हैं जो सांस्कृतिक सम्रिद्धी देखते हैं यह उनी शोधों और अन्वेशनों के पर्राम हैं आत्म तत्व से परमात्म तत्व तक आध्यात्म से अरुवेश तक सोशल साइंस से सोलार साइंस तक मैच से मेटलर्जी तक और सुन्डे से अनंत तक हमने हर शेत्र में शोध किये नए निश्कस निकाले भारत ने अंधकार से भरे उन यूगों में मानवता को प्रकास की वो किरणे दी जिनसे आधुनिक विश्व और आधुनिक विज्ञान की यात्राफ शुडू हुई और इनुपलग्धियों के बीच हमारे गुरुकुलों की एक और शक्ति ने विश्व का मार्ग प्रसस्त किया जिस कालखण में विश्व में जेंडर एक्वलेटी जैसे शब्दों का जन्म भी नहीं हुआ था तब हमारे हां गारगी मैत्रेई जैसी विद्वशियां सास्त्रार्श करती थी महर्ची वालमिकी के आश्रम में लवकुष के साथ ही आत्रेई भी पड़ रही थी मुझे खुशी है कि स्वामिनारण गुरुकूल इस पुरातन परंप्रा को आधुनिक भारत को आगे बढ़ाने के लिए कन्या गुरुकूल की शुरुवात कर रहा है 75 वर्स के अमृत महोसों में आजहाज के अमृत काल में इस संस्तान के शांदार उपलब्दी होगी और देश के लिए महत्वपुन योगदान भी होगा साथियों आप सभी बहतर तरीके से जानते हैं कि भारत के उजवल भविश्य में हमारी आज की शिक्षा व्यवस्ता और सिक्षन संस्तानों की कितनी बड़ी भूमी का है इसलिए आजहादी के इस अमृत काल में देश एजुकेशन इंफ्रास्रक्टर हो या एजुकेशन पॉलिसी हम हर स्तर पर अधिक गती से अधिक विस्तार से काम में जुटे रहते हैं आज देश में बड़े सैक्षिक संस्तानों कि आयाइटी कि ट्रीपल आईटी कि आयाएम कि एम से समस्तानों की संख्या में बड़ी वृद्धि हो रही हैं दो हजार चौदा के बाद से मेडिकल कॉलेजों की संख्या में 65 प्रतिसत से ज्यादा की बड़ोत्री हुई है नई राष्ट्रिय सिख्षानिती के जरिये देश पहली बार उच सिख्षा व्यवस्ता को तयार कर रहा है जो फॉर्वर्ड लुकिंग है फिचरिस्टिक है जम नई पीढ़ी बच्पन से ही बहतर सिख्षा व्यवस्ता में पलेगी और बड़ेगी तो देश के लिए आदर्ष नागरिकों का निर्माण भी स्वत्व होता चला जाएगा यही आदर्ष नागरिक आदर्ष हुआ 2047 में 2047 में जब देश आजादी के सो साल मनाता होगा विख्षिद भारत के सपने को सिद्धी तक लेकर के जाएंगे और इसमें निश्चित तोर पर श्री स्वामिनार और गुरुकुल जैसे स्विक्षा समस्तानों का प्रयास बहुत एहम होगा साथियों अमृत काल की अगले 25 वर्षों की यात्रा में आप संतों का आश्रवात और आप सभी का साथ बहुत महत्वपूर है आज भारत में और भारत के संकल्प भी नए हैं उन संकल्पों की सिद्धी के प्रयास भी नए हैं आज देश, डिजिटल इनिया, आत्मनिर भर भारत, बोकल फ़र लोकल, हर जिले में 75 अमृत सरोवरों का निर्मान एक भारत, स्वेश्ट भारत के विजन को लेकर आगे बढ़ रहा है सामाजिक बडलाव और समाज सुधार के इनकारियों में भी सबका प्रयास करोडों लोगों के जीवन को प्रभावित करेगा मुझे विश्वास है स्वामिनारेंड गुलुकूल विद्या प्रतिष्ठानम जैसे संस्तान इस संकल्प यात्रा को इसी तरह उर्जा देते रहेंगे और जब मैं आज आप सब संतों के बीच में आया हूँ पतरतर साल की एक बहुत बड़ी यात्रा जिसे आपने सफलता पुर्वक आगे बढ़ाया है अब इसका विस्तार देश के युवाओं के लाब में भी होना चाहिए क्या मैं स्वामिना और गुरुकूलों से आज एक प्रार्थना कर सकता हूँ हमारा जो नौर्थ इस्ठ है आपताय करें कि हर वर्ष कम से कम सो युवक पंद्रा दिन के लिए नौर्थ इस जाएंगे नागा लेंड है मिजोरम है अरुना चल प्रदेश है त्रिपूरा है सिक्कीम है पंद्रा दिन वहां जाना वहां युवकों से मिलना उनसे परिश्य बढ़ाना वहें की चीजों गयानना आकर के उसके उपर लिखना हर वर्ष कम से कम डेड़ सो युवक पंद्रा दिन के लिए वहां जाए आप देखिए 75 साल पहले हमारे संतों ने कितनी कठिनाईयों में इस यात्रा को अरंब किया होगा आपको वहां जाकर के लिखेगा कि कितने होनहार युवक हमारे नौर्थिश्ट में है अगर उनके साथ हमारा नाता जुड़ जाता है तो देश के लिए वह एक नई ताकत जुड़ जाएगी आप कोशिश किजिए उसी प्रकार से क्या हमारे संत समुदाई में है अगर मुझे आद है जब बेटी बचाओ अभियान हम कर रहे थे तो छोटी छोटी बालिकाएं मंच पर आकर के साथ मिनिट आट मिनिट दस मिनिट का बड़ा रदय द्रावक और बड़े अभिनाई के साथ भाशन करती थी सारे ओडियंस को रुला देती थी और वो कहती थी मां के घरब में से वो बोलती थी कि मां मुझे मत मारो ब्रहत्या की खिलाब वो अंदोलन का बहुत बड़ा नित्रुत हमारी बेटियों ने गुजरात में गिया था कि आहां हमारे गुरुकूल के विद्यार थी धरती माता के रूप में लोगों को संबोधित करें कि मैं तुम्हारी मां हूं कि मैं तुम्हारे लिए अन्न फल फूल सब पैदा करती हूं मुझे मत मारो यह फर्टिलाइजर यह केमिकाल यह दवाईयां मुझे उसे मुक्ति दो और प्राकृति खेती की तरफ प्रेरित करने लिए किसानों के बीच में मेरे गुरुकूल के विद्यार्दि इस प्रकार से स्ट्रीट प्ले करे शेरी नाटक करे बहुत बड़ा भ्यान गुरुकूल हमारे चला सकते हैं और मुझे खुशी है कि गुजरात के हमारे गवर्नर सिमान आचारे देवरजी के नेतृत्व में प्राकूर्टिखेती का गौर्बरा भ्यान चला है आप भी जैसे मनुश्य को व्यसन से मुक्ति का भ्यान चला रहे हैं वैसे ही धर्ती माता को इस प्रकार के जहर से मुक्ति का प्रन लेने के लिए किसानों को प्रेरित करने का काम कर सकते हैं क्योंकि गुरुकुलों में जो लोग आते हैं वो मूल गाउं से किसानी परिवार से आते हैं उनके माध्यम से बात बड़ी सरलता से पहुंच सकती है तो आज आदिज के इस अम्रित काल में हमारे गुरुकुल हमारे संसकारित उजवल भविष्य के लिए परियावरन की रख्षा के लिए एक भारत स्रेष्ट भारत के सपने को साखार करने के लिए अनेक नए विचारों आदर्शों संकल्पों को लेकर के चल सकते हैं और मुझे विश्वास है स्वामिना इन परंपरा की मेरे लिए बड़ा से भाग रहा है कि स्वामिना इन परंपरा में जब भी मैं आप से मिला हूँ जो भी मांगा है आप समने पूरा किया है आज जब मैं इन चीजों को मांग रहा हूँ मुझे विश्वास है आप भी इसको पूरा करेंगे और गुजरात का नाम तो रोशन होगा ही होगा भावी पीड़ी का जीवन आसान होगा फिर एक बार आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद जैस्वामिरा रहे